एक समय की बात है दूर कहीं एक जंगल था जहां पे बहुत सारे पक्षी रहा करते थे पर जैसे ही दिन बिटते गए उस जंगल में खाना की बहुत कमी हो गए सभी पक्षी बहुत जादा परिशान हो जाते हैं तभी उसी में से एक चड़िया बोलती है अब हमें खाना इस जंगल में तो नहीं मिलेगा खाना ढूरने के लिए हमें जंगल से कहीं और दूर जाना पड़ेगा तो कल से हम लोग खाने की तलाश में कहीं दूर जाया करेंगे अगले दिन अगले दिन सभी पक्षी खाने की तलाश में दूर जंगलों में जाने लगे पर किसी भी पक्षी को खाने के लिए कुछ भी नहीं मिल लाँ था अगर टूनी चडिया जूरती रहती है तभी उसे दूसरे जंगल के बहुत सारे पक्षी एक पेड़ पेड़ हसते खेलते नजर आते हैं तूनी चडिया पूछती है तुम लोग इतने खुश क्यों हो तभी उनमें से एक चडिया बोलती है क्योंकि अभी हम लोग बहुत सारा स्वादिष्ट खाना खा कर रहा है तूनी चडिया बोलती है पर तुम्हें स्वाधिष्ट खाना कहां से मिला? तब वो चुडिया बोलती है तुम यहां से चलती जा ओ, वहाँ पे तुम्हें एक नदी मिलेगी नदी के उसके बहुत सारा स्वाधिष्ट खाना है फिर तूनी चिडिया उस चिडिया की बताई हुई जगा पे जाती है और वो बहुत ज़ादा खुश हो जाती है फिर वो बाथी की चिडियों को भी बही पे बुला लेती है और सब बहुत खुश हो जाते हैं इस सब खुशी खुशी पेट फर खाना खाती हैं और उन्हें कभी बीज कोई परिशानी नहीं होती